धमतरी डुबान क्षेत्र के ग्राम बिडावर के ग्रामीन अपनी मांग लेकर कलेक्टेट पहुचे जहां ग्रामीनों ने अपनी समस्याओ को बताया ग्रामीनों का कहना है कि जो वोल्टेज और बिजली कटोधी के कारण गाउं में मोटर पप नहीं चल रहा है जिसके चलते ग्रामीनों को हैंट पंप का पानी पीना पड़ रहा है लेकिन हैंट पंप से निकलने वाला पानी काफी गंदा है जिससे मजबूर किसान को वही पानी पीना पड़ रहा है धमतरी से वैभव चौदरी की रिपूर्ट हो है तो हमारी यह बीजली कताउती बहुंच जाता है पांच बज़े बंद कर से और लेंग चालू करेके कर जो कर कोई टैम नहीं कभी आराफ बज़े कर ही कभी दो बाज बज़े करे ही कभी टाहट के चालू कर से और तो ठसल मना रुपा लगे है पानी नहीं है जबिन मना एला के चयक्ट थे भान मनम नुब्जुरास है बोटल में पानी ले किया हो कहा पामा ओध है? नल के पानी नल के पानी बहुत दिस आती है नल जवके जो पानी है ना कंकी बने है आग लोत तीन साल होगी आज तक और नल जाओ के पानी सखले नहीं हो आजी माला भारी सिक्का से पानी कले पानी के समस्या है नल जल चालो भी हुआ है एंट पां से गंदा पानी नहीं करें यह बात संग्यान में आई है पीएशी कुमार किये है एक हफ्ते में इसकी रिपोर्ट आ जाएगी और उसके संग्यान लेके काम किया जाएगा